नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खर्ना उम्योपेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज साथियों हम लोग चर्चा करेंगे एप्था यानि मुह के च्छालों के 10 कर दवाएं जो इसको पूरी तरह से ठीक कर देती हैं साथियों सबसे पहले समझ देते हैं कि ये मुह में च्छालों का रूप में धार आ जाती है और इसको हम लोग मूँ के जाले या अप्था या माउथ अलसर कहते हैं साथियों इसके कारण तमाम होते हैं जैसे की पेट खराब होना, अत्यर्दिक ऐलोपैथिक दवाए लेना और जो है मिलिगनिंसी होना इस तरह के तमाम कारण होते हैं साथियों, यहाँ एक day to day की समस्या है जो अक्सर हम लोग को हो जाती है इसके होमियोपैथी में बहुत बढ़िया कारण दवाए हैं जो वास्तविक रूप से काम करके आपको बहुत जल्दी सही कर देती हैं यहाँ कारण साथियों आपके education के लिए आएंस इंडिया होमियोपैथी की तरफ से है कि आप education लें कि आप किसी भी डॉक्टर के पास जाए तो आपको थोड़े अपने दवाओं और इलाज के बारे में पहले से मालूम हो साथियों हम लोग चलते हैं होमियोपैथी में इसकी 10 कारगर दवाओं की तरफ अगर आपके मुह में छाले पड़े हैं तो सबसे कारगर दवा साथियों इसकी है दो दो बून दिन में तीन बार आप उसे सिती में ले सकते हैं जब आपके मुह के छाले में वाइट कोटिंग हो और चीक्स में भी हो गए हो तो वाइट कोटिंग अगर मुह के छाले पे है तो दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आपको मुह के छाले ठीक हो जाएंगे और आपको फाइदा मिल जाएगा तीसी दवा साथियों मुग के चाले ठीक करने के लिए आर्सनिक आर्सनिक के अलबम 32-2 बून आप दिन में तीन बार तब ले लें जब आपको बहुत प्यास लग रही हो बार-बार आपका पानी पीने का मन कर रहा हो और गुनगुने पानी से आपको आराम मिल रहा हो अगर यहाँ सिंटम आप में है तो आर्सनिक अलबम समझ लीजे आपकी दवा है 30 पावर में आप इसकी दो-दो बून ले लीजे चौछी दवा साथियों इसकी है नाइट्रिक एसिड आसिड नाइट्रिक है नाइट्रिक एसिड दो-सो आप तीन खुराग 5-5 मिनिट के अंतर पर उस इस्तिती में ले ले जब आपके टंग में क्रैक्स आए हो या जिग-जैक पोर्शन में आपके मुह में चाले पड़े हो जगा जगा चाले पड़े और क्रैक्स हो उस इस्तिती में साथियों नाइट्रिक एसिड बहुत अच्छी दवा है इसकी 200 पावर में आप तीन खुराग 5-5 मिनिट के अंतर पर हर हफते ले ले बार बार आपके समस्या होने आली समस्या खत्म हो जाएगी इसके साथ ही साथियों इसकी कुछ और दवाय है जिसमें की लिकैसिस शामिल है अगर आपकी नीली टंग है ब्लू टंग है और आपके छाले पड़ रहे हैं तो लिकैसिस 1 एम की आप एक खुराग हर हफते ले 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 तो आपकी टंग का ब्लूनेस भी च दिन में तीन बाल ले ले तो आपके जो वाइट कोटिंग के टंग के जो छाले हैं वहाँ पुरी तरह चले जाएंगे और आप उससे निजात पा जाएंगे फिर साथियों एक और स्थिति आती है जब हमारे गड़े पड़ गए हूँ बहुत गहरे छाले पड़ गए हूँ वह गड़े नुमा दिख रहे हूँ इसकी दवा साथियों सिफलीनम है सिफलीनम 1M की खुराक हर हफते आप ले ले हूँ सिस्थिति में जब छाले बहुत गड़े गहरे माउत अलसर हो गए हूँ जुबान पे होट पे चीक्स पे तो सिफलीनम 1M की हफते में एक खुराक आ पूरे देश का नक्षा आपकी टंग पे बन गया हो अगर ऐसी सितियों साथियों तो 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 दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आपको बहुत फाइदा हो जाएगा आपको लाप पा जाएंगे साथियों साथ में एक घरेलू नुकसा मैं बताना चाहूंगा अगर आपके मुँँ में च्छाले हैं तो आप गरी का बुरादा और उसमें कथा डालके अगर आप उसका सेवन कर लेते हैं तो भी आपके मुँँ के च्छाले ठीक हो जाएंगे और आप लाप पा जाएंगे पस इसमें बात यह है कि जो है इसकी और भी बहुत सी रेमिडीज है जो हमारे किसी दूसरे वीडियो में है आपके नीचे लिंक दिया हुआ है आप उसे क्लिक करके तमाम घरे लुनुक से भी इस मुतालिक देख सकते हैं यह साथी हुए प्रियास था डॉक्टर उमंखर्ना हुम्योपेटिक क्लिनिक की तरफ से आपके सामने सही दवाय लाने का यहां किसी किस्तक का विकल्प नहीं है यहां केवल एक नौलेज है जो आपको हम पासौन कर रहे हैं ताकि आप किसी डॉक्टर के पास जाए तो आपक कैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम लोग को अद्रस सकती मिलती रहे और मैं ऐसे ही कोशिश करता रहूं कि होमियोपेटि को बढ़ाने की और आपके भी सही चीजों को लाने की और एक बेल बटन नोटिफिकेशन का होता है उसको क्लिक करने ताकि हम लोग जब भी निया व कर दो